हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल AMU CLASSES के TGT PGT कला मैराथन के आज के इस वीडियो में। तो चलिए मित्रों, आज के इस वीडियो में एक बार फिर से हम ले रहे हैं पाश्चात्य शैली से कुछ और बेहतरीन प्रश्नोत्तर जो आपको बेहद पसंद आएंगे। और अगर पसंद आएंगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके, ताकि आगे भी किसी को लाभ मिल सके। और कमेंट्स करिए अच्छे अच्छे और उत्तर भी दीजिएगा मेरे उत्तर देने से पहले। तो चलिए इन्हीं बातों के साथ शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न का। प्रश्न का कहना है कि नौ शास्त्रीयतावादी चित्रकार का नाम है। नौ शास्त्रीय शास्त्रीयतावादी चित्रकार का नाम बताना है आपको। जोरिको, डोमियर, डेविड या ब्रुगेल, इनमें से कौन सा वो चित्रकार है जो नौ शास्त्रीयवाद से संबंध रखता है? तो पहले प्रश्न का उत्तर आपका हो जाएगा ग, डेविड। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए। प्रश्न कह रहा है कि एल्प्रेको की पेंटिंग मंदिर का शुद्धिकरण। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, एल्प्रेको नाम है और उन्होंने बनाया है मंदिर का शुद्धिकरण। ये एक पेंटिंग है, ये याद रखिएगा। किस कलावाद के अंतर्गत आती है? शास्त्रीयवाद, रोमांसवाद, यथार्थवाद या उत्तर यथार्थवाद, इन चारों में से वो कौन सा वाद है जिसमें एल्प्रोको की पेंटिंग मंदिर का शुद्धिकरण आता है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वो आपका हो जाएगा ख, रोमांसवाद के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? रोमांसवाद के अंतर्गत। अगला प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न का कहना है डेविड का वह चित्र जो नवशास्त्रीयवादता का सर्वप्रथम चित्र माना गया, यानी कि डेविड का वो कौन सा चित्र है जो नवशास्त्रीयवादिता का पहला चित्र माना गया, फर्स्ट चित्र माना गया नवशास्त्रीयवाद के समय का। डेविड की वो चित्र है, उस चित्र का नाम क्या है? होरेशिया का प्रण, सुकरात की मृत्यु, पागल हत्यारा या मिनर्वा की विजय, इनमें से कौन सा है जो डेविड द्वारा नवशास्त्रीयवाद का पहला चित्र माना जाता है? तो मित्रों, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क, होरोसिया का प्रण। ये पहला चित्र है डेविड का नवशास्त्रीयवाद का। आगे बढ़िए।
अगला प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है। अगला प्रश्न का कहना है कि निम्न में से कौन सा चित्रकार नवशास्त्रीयवादी नहीं है? नहीं है नवशास्त्रीयवाद से रखने वाला संबंध चित्रकार इनमें से कौन सा? दाविद, अग्र, बिली लिबर्न या देलाक्रा कौन? ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि आप इस प्रश्न का जवाब कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करते रहे होंगे मेरे उत्तर देने से पहले, ताकि आप इसकी जांच कर सकें। चलिए देखते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। तो मित्रों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा देलाक्रा। क्या होगा? देलाक्रा जो है वो नवशास्त्रीयवादी चित्रकार के रूप में नहीं जाने जाते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न का कहना है कि नवशास्त्रीयवादता मुख का मुख्य उद्देश्य क्या है? जो नवशास्त्रीयवाद है उसका मुख्य उद्देश्य क्या था? कला के नए शास्त्र की स्थापना करना, यूनानी रोमन कला सिद्धांतों का अनुकरण करना, पुनरुत्थान कला का अनुकरण करना या कला के प्राचीन तथा नवीन नियमों में एक सूत्रता। क्या है नवशास्त्रीयवाद का मुख्य प्रमुख मेन उद्देश्य, ये पूछ रहा है हमारा प्रश्न। ठीक है, तो फटाफट कमेंट डालते जाइए मित्रों। वीडियो पसंद आए तो लाइक करते जाइए, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा, ये आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है। तो इस प्रश्न का हमारा जो जवाब होगा वह आपका हो जाएगा कला के प्राचीन तथा नवीन नियमों में एक सूत्रता, ये थी नवशास्त्रीयवाद की मुख्य उद्देश्य। ठीक है, आगे बढ़ा जाए, आइए अगले प्रश्न को देखिए। अगला प्रश्न कह रहा है कि टर्किश बाथ, ये चित्रकार, टर्किश बाथ के जो चित्रकार हैं वो कौन है, किसने बनाया है? डेविड ने, पिकासो ने, अग्र ने या इनमें से कोई नहीं? कौन है जिन्होंने टर्किश बाथ चित्र को बनाया? उस चित्रकार का नाम हमसे इसमें से पूछ रहा है। ठीक है, तो इस प्रश्न का जो जवाब होगा वो आपका हो जाएगा अंग्र। किन्होंने बनाया? अंग्र ने बनाया। इस समय चल रहा है पाश्चात्य शैली से कुछ और बेहतरीन प्रश्नोत्तर। इसके पहले तीन वीडियो ऑलरेडी इससे संबंधित दिए जा चुके हैं जो आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिलेंगे। अगला प्रश्न है, नवशास्त्रीयवाद का प्रमुख चित्रकार कौन सा है?
नवशास्त्रीयवाद का प्रमुख चित्रकार यानी मुख्य चित्रकार किसे माना गया? वैसे तो चित्रकार बहुत सारे उसमें हैं, लेकिन प्रमुख चित्रकार का दर्जा किसे प्राप्त है? लुई दाविद को, अंग्र को, लिबर्न को या के नोवा को किसे प्राप्त है प्रमुख चित्रकार का दर्जा नवशास्त्रीयवादता में? तो मित्रों इस प्रश्न का राइट आंसर आपका हो जाएगा लुई दाविद। किसे प्राप्त है? लुई दाविद को। अगला प्रश्न है, होराथी की शपथ, होराथी की शपथ का नवशास्त्रीय चित्रकार कौन सा है? यानी इस चित्र के चित्रकार इन चारों विकल्पों में से कौन से हैं जिन्होंने बनाया है और वो नवशास्त्रीयवाद चित्रकार हैं। ठीक है, Peter de Hoogh, Jacques Louis David, Ingres या फ्लेक्समैन, कौन है होराथी के शपथ के चित्रकार? तो मित्रों इस प्रश्न का राइट आंसर आपका हो जाएगा जाक लुई दाविद। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न का कहना है कि पिचासनियों की सभा किसकी कृति है? पिसारो की, सेजान की, गोया की या पिकासो की? तो ये जो कृति है पिचासनियों की सभा, इनमें से कौन पाश्चात्य शैली के चित्रकार ने इसको, इस कृति को जो है बनाया है, तैयार किया है, क्रिएट किया है? ये आपको कमेंट्स बॉक्स में डालना है। तो मित्रों इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा गोया। पिचानी, पिचासनियों की सभा बनाया गोया ने। ठीक है, अगला प्रश्न है, देखिएगा, कह रहा है कि छाया तथा प्रकाश का जितना तीव्र विरोध होगा, छाया तथा प्रकाश का जितना तीव्र तेजी से विरोध होगा, रंगों की चमक उतनी ही बढ़ेगी। यह कोटेशन किसने कहा था? कांस्टेबल ने, मोने, पिसारो या देलाक्रा? इन चारों में से वो कौन पाश्चात्य कलाकार है जिसने कहा था कि छाया तथा जो प्रकाश है उसका जितना ही तीव्र विरोध करेंगे होगा, रंगों का चमक उतना ही बढ़ता जाएगा। तो मित्रों इस कोटेशन को कहने वाले हैं हमारे देलाक्रा। कौन है? देलाक्रा ने कहा ये बात। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न कह रहा है कला में सामाजिक विकृतियां, शासकों के अत्याचारों, जीवन के बनावटीपन पर किस कलाकार ने व्यंग किया? बहुत ही बेहतरीन, वेरी इंपॉर्टेंट अपने आप में ये प्रश्न है कि कला का जो सामाजिक विकृतियां हैं, शासकों के अत्याचारों तथा जीवन के जो बनावटीपन पर जो है किस कलाकार ने व्यंग किया था? स्पेन के फ्रांसिस्को गोया ने, स्पेन के पाब्लो पिकासो ने, इटली के राफेल ने या फ्रांस के मोने ने? किसने व्यंग किया था इन चारों में से?
तो मित्रों, व्यंग करने वाले चित्रकार का नाम है स्पेन के फ्रांसिस्को गोया। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, पूछ रहा है कि यूजीन देलाक्रा की प्रशंसा में सबसे अधिक लेख किसने लिखा? यानी उनकी प्रशंसा का मतलब उनकी तारीफ कह लीजिए, जिसको कहते हैं तारीफ में। ठीक है, उनकी तारीफ में यूजीन देलाक्रा की प्रशंसा यानी तारीफ में सबसे अधिक लेख लिखने वाले इनमें से कौन है? रस्किन, बोदेलेयर, जेम्स बिहिकी या सुकरात। तो मित्रों, सबसे ज़्यादा तारीफ में उनके लिखने वाले जो हैं उनका नाम है बौदेलेयर, बौदेलेयर। ठीक है, अगला प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न का कहना है कि द गोल्डन एस जो दूसरी शताब्दी का लैटिन में एकमात्र प्राचीन रोमन उपन्यास है, इसका लेखक कौन है? अच्छा प्रश्न है। द गोल्डन एस ये एक प्राचीन रोमन उपन्यास है और इसके लेखक का नाम आपसे पूछ रहा है। ठीक है, तो मैंने क्या कहा मित्रों कि the golden S, the golden ass जो कि लैटिन में एकमात्र रोमन उपन्यास है, उसके लेखक कौन है? प्रश्न ऐसे भी बन सकता है कि आपको दे देगा, इसमें से जो ऑप्शन सही होगा वो दे देगा और पूछ देगा, या ये पूछ सकता है कि लैटिन में एकमात्र रोमन उपन्यास निम्न में से कौन है, तो उसमें द गोल्डन एस भी एक ऑप्शन होगा। तो फिलहाल इस प्रश्न का उत्तर जो हमारा बनता है वो हमारा होता है आपका एपुलेयस। कौन है? एपुलेयस। ये जो है एक रोमन उपन्यास है, रोमन उपन्यास यानी द गोल्डन एस रोमन उपन्यास है जिसके लेखक हैं एपुलेयस। ठीक है, अगला प्रश्न, और प्रश्न का कहना है कि द मॉर्निंग 1808 ईस्वी में बनके तैयार हुआ, आयल ऑन कैनवास पेंटिंग यानी आयल पर कैनवास पेंटिंग है, ये जर्मन रोमांसवादी कलाकार की है। यानी उसका कहने का मतलब ये है वो जर्मन रोमांसवादी कलाकार इन चारों में से कौन है, ये पूछ रहा है। ठीक है, अल्बर्ट ड्यूरर, फिलिप ओटोरोज, यूगेन डेलाक्राई, ठीक है, और अगला नादिर ओफोनो याको। तो कौन है? द मॉर्निंग, द मॉर्निंग यानी आयल पर कैनवास पेंटिंग 1808 में जर्मन के रोमांसवादी कलाकार ने इसको बनाया था।
और उस कलाकार का जो नाम है मित्रों वो है फिलिप ओट्टो रुंज। ठीक है, आगे बढ़े, अगला प्रश्न देखिए। कह रहा है कौन सा जोड़ा असंगत है, मतलब मैच नहीं कर रहा। जन बर्मीर युवा लड़की का मुखिया, गोया नीलकमल, रोइयर बादर या सीजन कार्ड खिलाड़ी। तो कौन सा जोड़ा है जो असंगत है इनमें से, ये पूछ रहा है। ठीक है, तो ये सभी पाश्चात्य शैली के प्रश्न हैं और पाश्चात्य शैली के अच्छे खासे प्रश्न हमने जो है डाल रखे हैं, तो आप जो है हमारे वीडियो में प्लेलिस्ट के वहाँ देख सकते हैं, वहाँ मैं फोल्डर में उसको सही कर दे रख रख दिया हूँ। ठीक है, तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वो आपका क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका गोया नीलकमल, ये असंगत है। ठीक है, आगे बढ़ें। अगला प्रश्न मित्रों कह रहा है कि नौ शास्त्रीय चित्रकला स्कूल ने ऐतिहासिक सटीकता के लिए बहुत महत्व दिया। ठीक है, नवशास्त्रीय चित्रकला स्कूल ने जो ऐतिहासिक सटीकता है उसके लिए बहुत महत्व दिया, काफ़ी योगदान दिया कह लीजिए। ठीक है, तो पूछ रहा है पुनर्जागरण को, बोरोक को, ग्रीन शैली को दिया योगदान या बेजेंटाइन कला को दिया। इनमें से कौन सी कला को नवशास्त्रीय चित्रकला स्कूल ने ऐतिहासिक सटीकता के लिए बहुत महत्व दिया, किस कला के लिए? ठीक है, तो इसका जो जवाब होगा वो हो जाएगा ग्रीक शैली की कला के लिए नवशास्त्रीय चित्रकला स्कूल ने ऐतिहासिक सटीकता का बहुत काफ़ी काफ़ी मात्रा में महत्व दिया। अगला प्रश्न देखिएगा। प्रश्न का कहना है कि इनमें से कौन छापाकार नहीं है? Rembrandt, William Blake, Pablo Picasso, Theodore Géricault. कौन है जिन्हें हम छापाकार के रूप में नहीं जानते हैं? कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स डाल दीजिए मेरे उत्तर देने से पहले कि किसे हम छापाकार के रूप में नहीं जानते। तो मित्रों, छापाकार के रूप में हम जिसे नहीं जानते उनका नाम है थियोडोर जेरिकाल्ट। क्या नाम है? थियोडोर जेरिकाल्ट को। अगला प्रश्न है, प्रश्न का कहना है कि जियान जाक रूसो के विचार ने एक सर्वाधिक किस आंदोलन को प्रभावित किया? जियान जाक रूसो के विचार ने सर्वाधिक किस आंदोलन को प्रभावित किया? नियो क्लासिसिज्म, रोमांटिसिज्म, रियलिज्म या इम्प्रेशनिज्म? इनमें से कौन से सिज्म का सर्वाधिक आंदोलन प्रभावित किया जिया जाक के रूसो विचार ने? ठीक है, यह है हमारा प्रश्न। और मैं यही आपसे कहूँगा कि वीडियो पूरा देखिएगा जब भी देखिएगा, और वीडियो देखने के बाद पूरा प्रश्नों को अच्छे से दो तीन बार जहन में रख लीजिएगा देख के, और खासकर पाश्चात्य शैली को जरूर देखिएगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा रोमांटिज्म के। अगला प्रश्न है, कहना है प्रश्न का कि एक सांस्कृतिक कलात्मक, सांस्कृतिक कलात्मक और वस्तुशिल्पात्मक अर्थ में नवशास्त्रीयवादी के खिलाफ प्रतिक्रिया रूप से वृद्धि हुई, जिसे ऊपर शीर्ष पर और उथले तौर पर देखा गया। यहाँ खाली स्थान इसी में उसको भरना है कि वृद्धि हुई जिसमें हम ऊपर शीर्ष पर और उथले तौर पर सिर्फ उसे देखा गया। प्राकृतवाद को, उच्छृंखला को, रोकोको को या प्रभाववाद को, इनमें से किसे ऊपर शीर्ष पर और उथले तौर पर देखा गया? एक सांस्कृतिक कलात्मक वास्तुशिल्पात्मक अर्थ में नवशास्त्रीयवादी, ठीक है, खाली स्थान यानी इसमें से कोई एक चाहिए उसमें, के खिलाफ प्रतिक्रिया के रूप में वृद्धि हुई तो, ठीक है। तो इस प्रश्न का आपका जवाब हो जाएगा रोकोको, रोकोको के खिलाफ, ठीक है। अगला प्रश्न है, देखिएगा, प्रश्न का कहना है अठारहवीं शताब्दी कला आंदोलन की पहचान आमतौर पर ऐतिहासिक रूप में सही हालत, हालात और परिधानों का उपयोग करके शास्त्रीय घटनाओं, पात्रों और विषयों के दृढ़ चित्रण में दृढ़ रचनात्मक तकनीक को जोर देती है। कौन सी कला? रोमांटिक कला, बरोक कला, नवशास्त्रीयवाद कला या विचार शैली? इनमें से कौन है जो अठारहवीं शताब्दी के कला आंदोलन की पहचान आमतौर पर ऐतिहासिक रूप में सही हालात और परिधानों का उपयोग करके शास्त्रीय घटनाओं, पात्रों और विषयों के दृढ़ चित्रण में दृढ़ संरचना तकनीक पर जोर देती है? ठीक है, तो अगर हम इस प्रश्न का जवाब देखें तो इस प्रश्न का जवाब होगा नवशास्त्रीय कला। जो जोर देती है वो कौन है? नवशास्त्रीय कला। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न का कहना है कि विख्यात नवशास्त्रीय चित्रकार ओथ ऑफ द होरट्टी सत्रह सौ चौरासी को इनमें से किस कलाकार के द्वारा बनाया गया? विख्यात नवशास्त्रीय चित्रकला, ठीक है, चित्रकला का जो नाम है वो यहाँ है, कॉमन देखिएगा इन्वर्टेड कॉमा में ये ओथ ऑफ द होरट्टी सत्रह सौ चौरासी में ये बना, उसको किस कलाकार द्वारा बनाया गया? जीन अगस्त डेमिन इंग्रेस। अगला कह रहा है एंटोन राफेल, अगला कह रहा है जोसेफ मैरीविय, अगला कह रहा है जैक्स लुइस डेविड।
तो इस प्रश्न का जो उत्तर होगा आपका मित्रों वो होगा जैक्स लुइस डेविड। किसने बनाया? जैक्स लुइस डेविड ने बनाया विख्यात नवशास्त्रीय चित्रकला ओथ ऑफ द हॉर्टी। और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न आपसे पूछ रहा है मित्रों, और प्रश्न का कहना है कि मुख्य नवशास्त्रीय आंदोलन 18वीं शताब्दी के खाली स्थान के साथ हुआ और 19वीं शताब्दी के शुरुआत में जारी रहा। ज्ञान का युग, समाजवादी युग, फ्रांसीसी क्रांति या कार्ल मार्क्स का जन्म, इनमें से कौन सा था जो 18वीं शताब्दी के साथ हुआ और 19वीं शताब्दी की शुरुआत होने तक जारी रहा? मतलब 19वीं शताब्दी की जब शुरुआत हो गई तब तक वो जारी रहा 18वीं से। तो इस आखिरी प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका क, ज्ञान युग। कौन सा युग? ज्ञान युग। तो मित्रों यकीन करते हैं कि आज को आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा ताकि और लोग जुड़ें। कमेंट करिए अच्छे अच्छे कि कैसे लगते हैं हमारे बनाए गए वीडियो और कैसा लगता है हमारे आज के बताए गए प्रश्न, ये भी बताइएगा। और डेली रात आठ बजे आपकी क्लास चलती है, याद रखिएगा, एट पी एम डेली। तो चलिए मित्रों आज के लिए कल फिर मिलते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन क्वेश्चन। तब तक के लिए नमस्कार।